सर, रूस यूक्रेन जो युद्ध चल रहा है उसमें ताज़ा हालात क्या हैं? क्योंकि खबरें तो सब जगह सिर्फ इजराइल हमास की देखने को मिल रही हैं, तो वहाँ पर क्या हो रहा है?
बिल्कुल बिल्कुल, आपने सही कहा। खबर पूरी दुनिया में अब Middle-East पर शिफ्ट हो गया है और इसको पीछे आ गया है, लेकिन ऐसा नहीं कि रुक गया है वहाँ पर।
जी। जी। जी, जी।
हालांकि बहुत ज़्यादा नहीं हो रहा है, स्टेलमेट हो रही है और किसी को कोई गेन नहीं है, ना लॉस है।
जी। जी।
मैं भी कहूँगा लॉस भी नहीं है, रूस को भी लॉस नहीं हो रहा है, यूक्रेन को लॉस इसलिए हो रहा है कि उनका इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज तो इतना हो चुका है और हो ही रहा है।
जी। जी।
लेकिन मुख्य चीज़ देखिए, दो चीज़ें हमें आज हम ज़रूर दर्शकों के सामने रखना चाहेंगे।
जी।
एक तो विंटर्स आ रहे हैं, रूस अपनी स्ट्रेटजी बदलेगा।
जी।
इतने टैंक्स आपने देखिए, हम लोगों ने बात की, जर्मनी से टैंक्स आए, फ्रांस से टैंक्स आए, अमेरिका ने अब्राम्स भेजे, इंग्लैंड से टैंक्स आए, लेकिन हैं कहाँ वो?
जी।
उनकी कहीं ये नहीं दिखाई पड़ रहा है कि वो कितनी, कितने आगे बढ़ गए।
जी।
कुछ यूक्रेन उतना गेन नहीं कर पाया।
जी।
साइकोलॉजिकल जो ये इंफॉर्मेशन वॉरफेयर पहले बहुत करते थे, अब वो भी क्योंकि लोग अब देखना शुरू कर दिए हैं, ग्राउंड पर तो हो नहीं रहा है और ये सिर्फ न्यूज़ में आ रहा था, तो वो भी एक चीज़ है जो कि अब बहुत ज़्यादा लोग उसके ऊपर नहीं जा रहे हैं।
हम्म। जी। जी।
लेकिन दो मुख्य चीज़ें हैं कि अभी यूक्रेन ने ए टी ए सी एम जो आर्मी टैक्टिकल मिसाइल सिस्टम जो दिया था अमेरिका ने यूक्रेन को, ये कह के कि आप रूस के अंदर इसे नहीं फायर करेंगे, और रूस ने बोला था अमेरिका को नसीहत दी थी अगर वो देंगे तो ये बढ़ जाएगा ये लड़ाई और हम मानेंगे कि डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है। लेकिन वो मिसाइल आई यूक्रेन में, और परसों आपको पता है कि यूक्रेन ने वो मिसाइल इनके दो एयरफील्ड्स में, जो ये कह रहे हैं कि रशियन ऑक्यूपाइड टेरिटरी है, मतलब इनकी टेरिटरी, उसमें उन्होंने दो एयरफील्ड्स पर डाला और नौ उनके हेलीकॉप्टर्स को उन्होंने नुकसान किया उससे।
जी। जी।
और मैं बता दूं कि ए टी ए सी एम से एक टैक्टिकल मिसाइल है जिसमें एक आर सिक्सटी फोर करके वॉरहेड लगता है, जिसमें काफ़ी एक्सप्लोजिव होते हैं और मल्टीपल वॉरहेड है जो कि ये काफ़ी एरिया डैमेज कर सकता है, और भी वॉरहेड लग सकते हैं, बट इन्होंने जो फायर किया उससे डैमेज हुआ।
जी। जी। जी।
तो ये मुख्य थी जिससे कि नुकसान हुआ आ, रूस का आ, उसमें। और कहा जा रहा है कि ये कुछ उनके एयर डिफेंस सिस्टम का भी नुकसान हुआ, कुछ लॉजिस्टिक्स या आर्म्स के स्टोरेज थे उसमें नुकसान हुआ। तो एरिया वेपन है, उससे ये डैमेज तो होना था।
लेकिन इसके साथ ही देखिए ये भी कहा जा रहा है, यूक्रेन ने एक्नॉलेज किया है कि कुपियांस्क का जो एरिया है वहाँ पर रूस काफ़ी देर काफ़ी भीषण लड़ाई चल रही है और रूस जो है धीरे धीरे वहाँ आगे बढ़ रहा है तो एक ये चीज़ वहाँ पर है।
जी।
दूसरा जो है इसमें एक स्ट्रेटजी मैं कह रहा हूँ कि विंटर स्ट्रेटजी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि विंटर्स में टैंक्स काम नहीं करेंगे, विंटर्स में बर्फ़ अगर पड़ गई तो डैमेज नहीं होगा हथियारों से भी।
जी।
तो ये स्ट्रेटजी रूस लेके चला है, क्योंकि रूस ने एक स्ट्रेटजी तो कर ली पूरी अपनी, जब तक इनके पास सामान आया बाकी आया, उसने अपनी डिफेंसेस पूरी डिग कर ली हैं, डिफेंसेस बहुत मजबूत कर ली हैं, तो ये इतने आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, हमने देखा, और ना अब और नहीं बढ़ पाएंगे विंटर्स में।
जी।
लेकिन रूस जहां पर है वहां से वो अपनी जो आ, जो सिस्टम से अपने लाइक वो missile warfare, air warfare, artillery warfare ये करेगा और ड्रोन्स का इस्तेमाल करेगा, क्योंकि अभी जो है जो इसने 50 मिलियन डॉलर जो है उन्होंने डॉलर टर्म्स में रखा है अभी ड्रोन्स का डेवलपमेंट करने के लिए।
जी,
उनका ये कहना है कि दुनिया के 40 परसेंट, अपनी तो कह ही रहे हैं, 40 परसेंट ड्रोन्स रूस में रूस के होंगे या रूस के बने होंगे, तो अपना वो बना रहे हैं और वो इस पर लगे हुए हैं। वॉर मशीनरी उन्होंने और ज़्यादा अपनी कर ली है अपने आ, ये एमुनिशन, आर्म्स एमुनिशन और वो बढ़ाएंगे।
जी।
नॉर्थ कोरिया से वो ले ही रहे हैं ईरान से आप देख ही रहे हैं हो रहे हैं, और और Middle-East की वजह से ईरान से इनका और क्लोज कोऑपरेशन होगा ईरान ने और ड्रोन्स बना लिए हैं नए, एक कमाकोजी से भी, कमाकाजे की बात कर रहे थे हम, जो शहीद ड्रोन, शाहिद ड्रोन्स की, उससे भी बढ़ के आगे उन्होंने बना लिया है कि पिन पॉइंट ड्रोन्स होंगे जो डिटेक्ट भी नहीं होंगे और अपना काम करेंगे और और ज़्यादा लीथल होंगे, मतलब एक्सप्लोजिव उनमें और ज़्यादा होगा और एडवांस ड्रोन होंगे।
जी, जी। जी।
तो ऐसी चीज़ों पर वो आगे बढ़ चुके हैं। और इसके अलावा आप ये देखिए कि सर्बिया जो है वहाँ से लोग एनलिस्ट हो रहे हैं अभी आ रहे हैं जो कि रशियन आर्मी ज्वाइन कर रहे हैं।
जी,
तो ये अपनी स्ट्रेंथ बढ़ाए जा रहे हैं। ऑलरेडी जो तीन लाख इन्होंने अपने रिजर्विस्ट लिए थे उसमें से डेढ़ लाख तो ऑलरेडी आ गए थे पिछले महीने ही, अभी और इनके आ जाएंगे। तो अब रूस उस हालत में मजबूत हो जाएगा, क्योंकि देखिए यूक्रेन के पास मैन पावर की काफ़ी कमी है है नहीं उनके पास।
जी,
अब उन्होंने तो सिर्फ ये किया था कि डॉक्टर्स की कमी हुई थी कि जितने भी डॉक्टर्स हैं, लेडीज वगैरह, वीमेन वगैरह, सब अभी एनलिस्ट होंगे उसके लिए। तो अभी बहुत और फोकस भी नहीं है, जेलेंस्की अलग उसमें पड़े हुए हैं कि अब वो Middle-East शुरू हो गया तो फोकस वहाँ ज़्यादा हो गया, इधर जो है लोग वैसे ही परेशान हैं और उनसे देख रहे हैं कि भाई हमारे पैसे इतने लग रहे हैं, यहाँ हो, हो, हासिल तो कुछ नहीं हो रहा है।
जी। जी। और नाटो भी बढ़ गया है।
नाटो बिल्कुल बैठ गया। देखिए अभी स्टेटमेंट देखिएगा, पुतिन का जो स्टेटमेंट आया था यही बीआरआई में जब गए थे, उन्होंने बड़ा साफ बोला है कि अभी हालत ये आ गई है कि वही नाटो जो कहता था कि रूस का नाम निशान मिटाएंगे, वही नाटो अब कहने को तैयार हो रहा है। खासकर उन्होंने वो दिया था यूरोपियन यूनियन की तरफ कि वो जो है शांति की बात करने के लिए, युद्ध रोकने की और शांति की बात करने की बात चल रही है। और इसमें आपको पता ही है जब इन्होंने Middle-East से शुरू हुआ था, यूएई में एक ग्रुप भी बना था जिसमें अमेरिका और सब सारे शामिल थे, भारत भी उसमें शामिल है, तो वो भी बैकग्राउंड में चल ही रहा है।
जी। जी।
तो रूस अब दिखा रहा है मिल करके और चीन से मिल करके दिखा सकता है कि हम कम नहीं हैं अभी।
जी।
और हम Middle-East की बात करेंगे, देखिए मैं चूंकि यहीं पर भला कि रिपीट होगा आगे, रूस ने भी कहा है कि Middle-East में जो हालत हैं उसको देख करके वो ब्लैक सी में अपने हाइपरसोनिक मिसाइल्स भी आ, मतलब एयरक्राफ्ट तैयार वहाँ पर रखेगा, जैसे वो Middle-East पर भी नज़र रख सकें।
जी।
तो उस लेवल पर अब चीज़ें पहुँच रही हैं।
जी।
तो ये जो यूक्रेन की लड़ाई है, आ, नुकसान अभी भी मैं कहूँगा यूक्रेन का ही हो रहा है आ, इस समय एक दो टैक्टिकल मिसाइल से बहुत ज़्यादा तो फ़र्क नहीं पड़ने वाला है।
जी।
हाँ, ये ज़रूर है कि फिर जितनी बार ये करते हैं तो पुतिन कुछ न कुछ उनका और ज़्यादा नुकसान करते हैं।
जी।
पिछली बार देखा आपने जब उन्होंने किया तो उन्होंने इतनी ज़्यादा उनका डैमेज कर दिया था। तो ये आ, ये चीज़ अगर चलेगी तो थोड़ा आ, मुश्किल का सामना और करना पड़ेगा यूक्रेन को ही।
जी बिल्कुल सर। तो सर आज के कार्यक्रम में आपने विदेश मंत्री एस जयशंकर जी की जो वियतनाम यात्रा थी वो भारत के लिए कितनी महत्वपूर्ण थी, इस पर आपने प्रकाश डाला। साथ ही चीन में संपन्न बीआरआई सम्मेलन से जुड़े मुद्दों पर आपने बातचीत की और किस तरीके से पुतिन और जिनपिंग मिलकर अब वर्ल्ड ऑर्डर को चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं, इस पर आपने विस्तार से बातचीत की। इजराइल हमास युद्ध अब किस दिशा में जाता दिख रहा है और इससे जुड़े जो तमाम पहलू हैं जो हमारे दर्शकों को, हमारे पाठकों को बहुत ज्ञानवर्धक उनके लिए साबित होंगे, उस पर आपने विस्तार से बातचीत की है। और हमास की जो ताकत है, हमास का जो समर्थन है, इस पर आपने विस्तार से बातचीत की है और ये जो समर्थन के पीछे की क्या राजनीति है, क्या रणनीति है, उस पर भी आपने जानकारी दी है। रूस यूक्रेन संघर्ष पर आपने हमेशा की तरह जो ताज़ा हालात हैं उससे हमारे पाठकों को, दर्शकों को अवगत कराया है। निश्चित रूप से आज का कार्यक्रम भी हमारे पाठकों के लिए, दर्शकों के लिए संग्रहणीय होगा। सर आप इस कार्यक्रम से जुड़े, चर्चा से जुड़े आपका बहुत आभार। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही, बाकी तेज दुनिया की खबरों के लिए बने रहें आप Prabhasakshi के साथ।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।